Good morning every student, मैं मीना मैम। आज मैं आपको थर्ड क्लास की जीके की बुक का सेकंड चैप्टर पढ़ा रही हूँ, जिसका नेम है पर्सनल हाइजीन, जिसका अर्थ है व्यक्तिगत स्वच्छता। तो इसमें पढ़ते हैं, देखो, state whether the following statement are true और फॉल्स। हमें इसमें बताना है कि ये लाइन है जो ट्रू है या फॉल्स है। तो सबसे फर्स्ट है इसमें we must wash our hands before and after every meals. हमें भोजन खाने से पहले और बाद में अपने हैंड्स वॉश करने चाहिए। तो ये लाइन बिल्कुल सही है कि हमें भोजन खाने से पहले और बाद में अपने हैंड वॉश करने चाहिए। तो ये जो लाइन है ट्रू है, तो हम इसमें ट्रू फिलअप कर देंगे। सेकंड है we should trim our nails once a week. ये एक सप्ताह में हमें हमारे नाखून अवश्य काटनी चाहिए। तो ये भी लाइन है जो बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि हमें एक सप्ताह में अपने नेल्स काटने ही चाहिए। आगे थर्ड स्टेटमेंट है we need to shampoo our hair at least twice a week. तो ये इसमें दिया गया है कि हमें एक सप्ताह में कम से कम दो बार हमारे बालों को शैम्पू करना चाहिए। तो ये लाइन भी बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि एक सप्ताह में हमें अपने बालों को दो बार शैम्पू तो करना ही चाहिए। नेक्स्ट स्टेटमेंट है we must bath at least once a day respective of the condition of the weather. हाँ, तो इसका अर्थ है कि हमें मौसम की परवाह किए बिना एक दिन में कम से कम एक बार ज़रूर नहाना चाहिए। तो ये लाइन भी बिल्कुल ट्रू है कि हमें चाहे सर्दी हो या गर्मी हो तो हमें एक बार तो अवश्य ही नहाना चाहिए। तो ये लाइन बिल्कुल ट्रू है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है we need brush our teeth twice a day. एक दिन में हमें दो बार ब्रश अवश्य करना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। नेक्स्ट है the comb that we use should be washed regularly. हम डेली जो कॉम बालों में यूज़ करते हैं कंघी, तो उसको हमें डेली है जो वॉश करना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तो ये इसमें हम ट्रू फिलअप करेंगे। नेक्स्ट स्टेटमेंट है shoes should never be aired or sun as this spoils them. इसमें कहा गया है कि अगर हम हमारे शूज़ को हवा में और सूरज की रोशनी में रखेंगे तो वो इसको ख़राब कर देंगे, हमें इसमें कभी भी नहीं रखना चाहिए हवा में और धूप में। तो ये स्टेटमेंट तो रॉन्ग है, क्योंकि अगर हम हमारे शूज़ को हवा में और धूप में नहीं रखेंगे तो उसमें से स्मेल आने लग जाएगी और हम शूज़ को वॉश करने के बाद भी, भी उसको धूप में रखते हैं ताकि है जो हमारे शूज़ अच्छी तरह सूख जाए, उसमें से स्मेल ना आए। तो ये लाइन है जो रॉन्ग कही गई है, क्योंकि इसमें ये कहा गया कि हमें कभी भी हवा में नहीं रखना चाहिए और धूप में नहीं रखना चाहिए कि उसको ख़राब कर देंगे। तो ये स्टेटमेंट है जो सही नहीं है, इसलिए हम इसमें फॉल्स फिलअप करेंगे। नेक्स्ट है, it is hygienic to share your soaps and towels with other members of the family and friends. इसमें कहा गया है कि हमें हमारे परिवार में और हमारे दोस्तों के सदस्यों के द्वारा जो टॉवल यूज़ किया गया है वो हमारे लिए कि अगर हम उसको यूज़ करते हैं तो वो हमारे लिए अच्छा होगा। तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, क्योंकि हमें हर किसी को अपना टॉवल है जो अलग अलग रखना चाहिए, हमें एक दूसरे का टॉवल यूज़ नहीं करना चाहिए। लेकिन इस लाइन में बोला गया है कि हम हमारे दोस्तों का और फैमिली के मेंबर को सबको हम एक ही टॉवल से हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये और तो ये जो स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है, इसलिए हम इसमें फॉल्स फिलअप करेंगे। नेक्स्ट स्टेटमेंट है we we need not change our undergarments every day. हमें है जो डेली अपने अंडरगारमेंट्स है जो चेंज नहीं करने चाहिए। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि क्योंकि हमें अपने जो अंडरगारमेंट्स है तो उसको हमें डेली चेंज करना चाहिए, वरना हम बीमार पड़ सकते हैं। तो हम इसमें भी फॉल्स फिलअप करेंगे। नेक्स्ट है, we should wear our school sorry we should wear our socks at least for two weeks without washing them. We should wear our socks, हमें हमारी सॉक्स पहननी चाहिए एटलीस्ट और टू वीक्स कम से कम दो हफ्ते विदाउट वॉशिंग दम, कि हम बिना धोए अपने सॉक्स को दो हफ्तों तक पहन सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट है जो बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि अगर हम दो हफ्तों तक सॉक्स बिना धोए पहनेंगे तो हमारे पैरों में इतनी ज़्यादा स्मेल आएगी कि हम बीमार हो जाएंगे। और ये स्टेटमेंट है जो बिल्कुल भी सही नहीं है, तो हम इसमें फॉल्स फिलअप करेंगे। तो बच्चों, आज थी ये पर्सनल हाइजीन की लेसन जिसको मैंने आपको समझा दिया है। तो अब आप इसको रीड कर लेना। धन्यवाद।